तो मार्केट आज क्रैश हुआ और बहुत बड़ा क्रैश हुआ क्योंकि 70,000 डॉलर bitcoin ने हिट किया था जुलाई के एंड में, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने जो कुछ कहा था उसको देखते हुए bitcoin ने वहां पे गेम किया। और जैसे ही अगस्त की स्टार्टिंग होती है, अगस्त का महीना शुरू होता है, ये महीना कहीं ना कहीं आज जो डेट है वो डेट बन गई 2024 के बड़े क्रैश की, क्योंकि bitcoin ने अपना छह महीने के बाद अपना जो है 48,000 डॉलर के लेवल दिखाए। फरवरी का महीना एक ऐसा महीना था जब bitcoin 48, 49, 50 के अराउंड चल रहा था और उसी टाइम bitcoin ने बड़ा जंप दिखाया था वहां से और मार्च में नए ऑल टाइम हाई हिट कर दिए थे। अब हुआ क्या कि अगर हम थोड़ा पिछले छह महीने का हाल देखें, क्योंकि ये जो क्रैश आया ना ये 20 से 22 महीनों के बाद आया। 2023 में मार्केट अच्छी चलनी शुरू हुई थी। 2022 के नवंबर में जो क्रैश आया था एफटीएक्स के दिवालिया होने पे, एफटीएक्स के कोलैप्स होने पे, वो लास्ट एंड फाइनल क्रैश था जब bitcoin ने 15,000 डॉलर को हिट कर दिया था। लेकिन उसके बाद ये जो क्रैश है ये एक बहुत बड़ा क्रैश है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन इस क्रैश से क्या हमको डरना चाहिए, क्या पैनिक करना चाहिए, क्या यहाँ पे कोई गलत डिसीजन ले लेना चाहिए, क्या यहाँ पे हमको लॉस बुक कर लेना चाहिए, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। मार्केट में ऐसी सिचुएशंस पहले भी रही हैं। मुझे लगता है ये जो क्रैश आया ना, ठीक है, क्रैश से मुझे लगता है बहुत सारे लोग डर जाते हैं और वो डरते, वो लोग डरते हैं जो मार्केट में नए आते हैं। और पिछले पाँच छह महीने में बहुत सारे नए लोगों की एंट्रीज हुई हैं bitcoin के नए ऑल टाइम हाई को देखते हुए, और उन्हीं को डराना चाहता है मार्केट। मार्केट हमेशा ऐसा काम करता है जब नए लोगों की, नए लोगों की वेव crypto में आती है ना, उनको डराना, उनका लॉस कराना, इस तरह के सिनेरियोज मार्केट। क्योंकि जब तक आप कहते हैं ना, जो जिद्दी थे, आप 2022 की मार्केट उठा के देखो, जो उस टाइम पे जिद्दी रहे पूरे साल, है ना, उसी क्रैश ने क्या किया, मिलियनेयर बना दिया, बिलियनेयर बना दिया। रियलिटी की अगर हम देखें तो क्रैश ही मिलियनेयर बिलियनेयर क्रिएट करते हैं, बनाते हैं। क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? क्योंकि 2022 की मार्केट इतनी भयंकर मार्केट थी, लूना का क्रैश होना, मुझे लगता है वो क्रैश सबसे भारी भरकम क्रैश थे। वैसा ही क्रैश 2024 में हमने देखा काफी टाइम के बाद, 20 से 22 महीने के बाद ये क्रैश आया है। और इस क्रैश से मुझे लगता है घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। क्रैश आते हैं मार्केट में जब ऐसे समीकरण बनते हैं, ऐसी सिचुएशंस क्रिएट होती हैं, ऐसी कंडीशंस बनती हैं वर्ल्ड वाइड, है ना। एक तरफ रिसेशन हो गया, एक तरफ वॉर सिचुएशन हो गई, एक तरफ यूएस की इकोनॉमी हो गई, है ना, कुछ डेटाज ऐसे आए, सबका कॉम्बिनेशन मार्केट को इम्पैक्ट कर दिया, सारी चीजें ठीक है। क्योंकि अगर हम देखें तो 24,000 से अक्टूबर से लेके अब तक मार्केट काफी अच्छी बनी हुई थी ऊपर के लेवल पे।
53,000 डॉलर bitcoin ने देखा था जुलाई के फर्स्ट वीक में। कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे, डरने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे बहुत सारे कॉइन्स क्रैश हैं, नो डाउट, बहुत सारे कॉइन्स अगर आज आप लिस्ट उठा के देखेंगे, मुझे लगता है हम खुद देख रहे थे कि बहुत सारे कॉइन्स ऐसे कॉइन्स हैं जिन्होंने आज अपने नए ऑल टाइम लो हिट कर दिए। कुछ इनमें से बहुत सारे कॉइन्स नए कॉइन्स हैं जिन्होंने आते ही स्टार्टिंग में अच्छा जंप किया, आज वो भी अपने नए लो लेवल पे चल रहे हैं। बहुत लंबी लिस्ट है, क्योंकि अगर हम ये हर एक कॉइन के बारे में डिस्कस करेंगे तो मुझे लगता है वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। हम पूरी लिस्ट अपने टेलीग्राम पे डिस्कस करेंगे। अगर आप Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो नीचे लिंक है, उसको ज्वाइन कीजिए, ठीक है। ऑल टाइम लो लो लग चुके हैं, ऑल टाइम हाई लग रहे थे अब से पहले। बहुत सारे कॉइन्स पहले ही लो लेवल पे बने हुए थे, सरवाइव कर रहे थे, मार्केट में क्रैश आ गया, नो प्रॉब्लम। मुझे लगता है ये एक अपॉर्चुनिटी है, एक अच्छा मौका है। जिन लोगों ने मार्केट में खरीदारी नहीं की है अभी तक, सोच रहे थे कि एक अच्छा टाइम आएगा, एक बेस्ट टाइम आएगा crypto खरीदने का, तो ये बेस्ट टाइम है, क्योंकि इससे अच्छा टाइम नहीं हो सकता। हो सकता है bitcoin और भी नीचे के लेवल दिखा दे, मैं ये नहीं कहूंगा कि यहाँ से मार्केट क्विक ऊपर जाएगी, हो सकता है थोड़ा नीचे का लेवल दिख जाए, थोड़ा ड्रामा चले, लेकिन क्रैश में ही अच्छा मौका मिलता है बाय करने का। 35 से 40 परसेंट कॉइन्स टूटे हुए हैं, ड्रॉप आया इतना बढ़िया। तो अगर आप सही मायने में crypto से Profit चाहते हैं तो क्रैश आपको एक अच्छा Profit बना के दे सकता है। क्रैश में ही मिलियनेयर बिलियनेयर बनते हैं, क्रैश में ही खरीदा गया आपको मिलियनेयर बिलियनेयर बनाता है। ये ये यहाँ पे प्रूव भी हो चुका है। 2022 में जब क्रैश हो रहे थे, जिन लोगों ने वहां पे खरीदा, हजारों परसेंट बहुत सारे कॉइन उस टाइम से लेके अब तक पंप हुए थे इस क्रैश से पहले। तो इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है, क्रैश आपको अच्छा रिटर्न देता है, लेकिन अगर आप हाई लेवल पे खरीदते हो वो आपको बड़ा लॉस देता है। और ऐसा ही हुआ, सत्तर हजार पे जिन्होंने खरीदा, बहत्तर सेवेंटी थ्री पे खरीदा, जो मार्केट को नए लोग आ रहे थे ये देख के कि bitcoin अपनी नई रिकॉर्ड हाई पे चल रहा है, उनके लिए कहीं ना कहीं प्रॉब्लम bitcoin ने क्रिएट कर दी और डंप दिखा दिया। तो ये मुझे लगता है कुछ टाइम का हो सकता है ये डंप, ठीक है, हो सकता है पूरा अगस्त मंथ इसी में चला जाए घूम फिर के, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। वेट कीजिएगा, सही टाइम आएगा, पर परफेक्ट टाइम आएगा, ठीक है। वेट करना पड़ेगा हमको सेकंड थर्ड वीक का कैसा रहता है मार्केट, लेकिन मौका है। रिकवरी भी बहुत सारे कॉइन्स आपको दिखा सकते हैं, ठीक है, क्विक रिकवरी, ठीक है, शॉर्ट टर्म की उसमें अच्छा Profit मिल सकता है। तो मौका है, मौके को मिस मत कीजिए। Profit की तरफ सोचिए, Profit के लिए सोचिए, शॉर्ट टर्म में Profit बनाने का सोचिए, और इस टाइम पे स्पॉट ट्रेडिंग ही कीजिएगा, फ्यूचर्स में मत जाइएगा, लॉन्ग शॉर्ट करने का इस टाइम पे टाइम नहीं है। तो मौका है, मौके का बेनिफिट आपको ज़रूर लेना चाहिए, ठीक है। बाकी जो सिनेरियोज अपडेट रहेंगे वो हम डिस्कस करते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।